जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों रात के 12 बजे हैं, हम लोग आज आपके लिए लेके आए हैं crossed Claisen condensation. Last video में हमने क्लेजन कंडेंसेशन को देखा था, तो ये वीडियो उससे आगे का वीडियो है। तो आइए जानते हैं crossed Claisen condensation को। It is an extension of cross aldol condensation. Cross aldol condensation का अगला स्टेप है ये reaction. When Claisen condensation is carried out with two different esters having alpha H atom in presence of suitable base, four possible beta ketoesters are obtained. याद रखिएगा, अल्फा एच एटम कंटेनिंग दो डिफरेंट एस्टर्स को जब आप बेस की प्रेजेंस में ट्रीट करते हैं तो दोनों एस्टर आपस में कंडेंस होके देते हैं चार अलग अलग तरह के बीटा कीटो एस्टर। और यहां पे आपने दोनों डिफरेंट एस्टर लिए हुए हैं, तो ये क्लेजन ना कहला के अब कहलाएगी Crossed Claisen condensation. क्या ये क्लियर है आपको? तो लास्ट वीडियो में आपने जाना था कि क्लेजन के अंदर दोनों जो एस्टर थे अल्फा एच वाले दोनों सेम थे, लेकिन यहाँ पे दोनों हम लोग डिफरेंट लेते हैं। That's why it is known as crossed Claisen condensation. और ये हम क्लियर कर लेते हैं एग्जाम्पल के साथ। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हमने दो एस्टर लिए हैं, दोनों एस्टर डिफरेंट हैं, दोनों के पास अल्फा कार्बन पे एच लगे हुए हैं। तो अल्फा एच कंटेनिंग दोनों डिफरेंट एस्टर को जब आप बेस की प्रेजेंस में हीट कराते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चार अलग अलग टाइप के बीटा कीटो एस्टर मिलते हैं। क्यों भाई? क्यों जानने के लिए तो आपको मैकेनिज्म देखनी पड़ेगी। तो आइए जान लेते हैं mechanism of crossed Claisen condensation. Step one, generation of enolate anion. आप क्लेजन कंडेंसेशन में पढ़ के आए हैं कि ये रिएक्शन जो होती है तीन स्टेप में होगी, यहां पर भी तीन स्टेप में होने वाली है। और पहले स्टेप में बनता है हमेशा की तरह enolate anion. Both esters have alpha H atom, so both form enolate ion. बच्चों यहाँ पे एक छोटा सा ट्विस्ट आ जाता है जो क्लेजन में नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि क्लेजन के अंदर दोनों एस्टर सेम टाइप के थे, यहाँ पे दोनों एस्टर मॉलिक्यूल डिफरेंट टाइप के होते हैं। तो डिफरेंट टाइप के हैं, अल्फा एच वाले हैं, बेस के साथ हीट कर रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा दोनों एस्टर जो हैं इनोलेट एनायन देंगे। तो पहले हम लोग यहां पर पहले वाला जो हमारा एस्टर मॉलिक्यूल है उसको बेस के साथ हीट कर रहे हैं। आप जानते हैं कि यहाँ पे जो अल्फा कार्बन है ये इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, क्योंकि इसके बाजू में एस्टर ग्रुप लगा होता है, जिसकी वजह से ये सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन कार्बन एच बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन अपनी ओर ले लेता है due to heterolytic cleavage. Carbon पे माइनस चार्ज आएगा और यहां से इस निकलने वाले प्रोटॉन को एच प्लस को बेस ले जाता है, क्योंकि आप जानते हैं बेस को प्रोटॉन पसंद है और बेस हमारा जो यहाँ पे एल्कोक्साइड एनायन था ये अल्कोहल बना के बाहर निकल जाता है।
रिजल्टेंट हमारा कार्बेनायन होता है। कार्बेनायन का जो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, नेगेटिव चार्ज है, ये कॉन्जुगेशन का एक पार्ट होता है। कॉन्जुगेशन के पार्ट होने की वजह से यहाँ पर ये कार्बेनायन इनोलेट एनायन में कन्वर्ट हो जाता है। Both are inter convertible due to resonance, due to conjugation. आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ये वापस आएगा तो कार्बन पे माइनस चार्ज जाएगा और इनोलेट कन्वर्ट हो जाएगा कार्बेनायन में। तो बच्चों कंफ्यूज मत होइएगा, इनोलेट एनायन को हम लोग यहाँ पर रिएक्शन में कार्बेनायन या कार्बेनायन को इनोलेट बोलते हैं। तो आपने देखा कि पहले वाले एस्टर मॉलिक्यूल से हमको पहले वाला कार्बेनायन फर्स्ट या इनोलेट एनायन फर्स्ट मिला है। अब दूसरे एस्टर मॉलिक्यूल को देखिए, यहाँ पे अल्फा एच है तो यहाँ पे हेटेरोलिटिक क्लीवेज हुआ, कार्बन पे सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन जाएंगे, यहाँ से प्रोटॉन को हमारा एल्कोक्साइड बाहर निकलता है क्योंकि बेस को प्रोटॉन पसंद है। उसके बाद ये हमारा अगला सेकंड नंबर का कार्बेनायन कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा जो ड्यू टू रेजोनेंस इनोलेट में कन्वर्टेबल होता है। अब लेते हैं स्टेप टू, जिसमें हमारा इनोलेट एनायन जो है, ये जो कार्बेनायन है वो अटैक करेगा दूसरे एस्टर मॉलिक्यूल के कार्बोनिल कार्बन पे। अगर मैं ये क्लेजन में कहता तो बिल्कुल सही होता, लेकिन क्रॉस्ड क्लेजन में कहना ऐसा सही नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे दो तरह के इनोलेट एनायन या दो तरह के कार्बेनायन बने हैं, तो यहाँ पे तो यहाँ पे अटैक ऑफ इनोलेट एनायन की पॉसिबिलिटीज जो है वो बहुत ज्यादा होती है, डिफरेंट टाइप की होती है। तो पहले आप उसको जान तो लीजिए। पहले लेते हैं a condition, when enolate type first attacks. तो बच्चों जब हमारा पहले टाइप का जो इनोलेट एनायन या कार्बेनायन बना था, जब वो अटैक करेगा तो देखिए कौन कौन से एल्कोक्साइड बनते हुए दिखाई देंगे आपको। देखिए हमने जो फर्स्ट टाइप का हमारा कार्बेनायन था या इनोलेट एनायन था, उसका हम लोग अटैक करा रहे हैं दूसरे वाले एस्टर मॉलिक्यूल के कार्बोनिल कार्बन पे। आप जानते हैं पाई इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है due to electronegativity of oxygen. Same time यहाँ पर क्या होगा बच्चों, कार्बन पे ये कार्बेनायन अटैक कर देगा क्योंकि कार्बन जो है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाता है, ऑक्सीजन पे माइनस चार्ज आएगा, बॉन्ड सिंगल रह जाएगा और यहाँ पे सिंगल बॉन्ड बना के ये पूरा फ्रेगमेंट यहाँ पे कंबाइन हो जाएगा और ये जो रिएक्शन इंटरमीडिएट बना है ए टाइप का, इसको बोलते हैं एल्कोक्साइड एनायन। अब आप देखिए कि जो आपका फर्स्ट टाइप का इनोलेट एनायन है वो अपने पेरेंट एस्टर पे भी तो अटैक कर सकता है। तो इस इनोलेट का ये वाला पेरेंट एस्टर था, इसके कार्बोनिल कार्बन पर भी ये अटैक करता है बच्चों, कुछ इस तरीके से। ध्यान रखिएगा, रिपीटिंग अगेन कि जो भी यहाँ पे इनोलेट टाइप बनेगा, एक इनोलेट एनायन या कार्बेनायन जो है वो दोनों एस्टर मॉलिक्यूल के कार्बोनिल कार्बन पे बारी बारी से अटैक करेगा और एक इनोलेट एनायन दो तरह के एल्कोक्साइड बनाएगा। तो पहले वाले इनोलेट टाइप फर्स्ट ने यहाँ पे फर्स्ट टाइप ने बच्चों दो तरह के ए और बी टाइप हमारे एल्कोक्साइड बना दिए हैं, ये आपको क्लियर हो गया होगा। B when enolate anion type two attacks, तो ये बताया था अभी आपको कि यहाँ पे दो तरह के इनोलेट बनते हैं। पहले वाले इनोलेट ने अटैक किया तो आपको ए बी टाइप के दो एल्कोक्साइड बने। अब आपका सेकंड टाइप जो है वो जब इनोलेट एनायन अटैक करेगा या कार्बन आयन अटैक करेगा तो आपको दो और एल्कोक्साइड आयन बनते हुए दिखाई पड़ेंगे। कैसे, आइए जानते हैं। बच्चों ये देखिए हमारा जो सेकंड टाइप का इनोलेट एनायन है ये यहां पर पहले वाले एस्टर मॉलिक्यूल के कार्बोनिल कार्बन के साथ बॉन्डिंग करेगा। पाई इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन पे गए हैं, क्लियर है आप पे सिंगल बॉन्ड हो जाएगा, ओ पे माइनस आएगा और ये वाला कार्बन इस वाले कार्बोनिल कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड बना के जुड़ जाएगा और रिजल्टेंट हमारा सी टाइप का एल्कोक्साइड आयन कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा। अब बच्चों अगली पॉसिबिलिटी ये रहती है कि जो हमारा सेकंड टाइप का इनोलेट एनायन या कार्बेनायन है ये अपने पेरेंट एस्टर के कार्बोनिल कार्बन पे भी अटैक करेगा। कुछ इस तरीके से मैकेनिज्म तो आपको क्लियर हो ही गई है, जिससे आपको अगला डी टाइप का एल्कोक्साइड एनायन कुछ ऐसे दिखाई पड़ेगा। Step third, elimination of alkoxide. आप जानते हैं कि थर्ड स्टेप में आप पढ़ के आए हैं क्लेजन कंडेंसेशन में कि एल्कोक्साइड एनायन बाहर निकल जाता है, जिससे मिल जाता है हमारा बीटा कीटो एस्टर। सामने ए टाइप का एल्कोक्साइड एनायन है जो हमारा स्टेप टू में बना था। यहाँ पे बच्चों आप देख पा रहे हैं कि ये एल्कोक्सी ग्रुप लगा है और एल्कोक्सी ग्रुप जो होता है it is a good leaving group, ये बाहर निकलेगा और यहां से ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अंदर आ जाएगी और ये डबल बॉन्ड में कन्वर्ट होके कुछ आपको ऐसा दिखाई पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे काउंटिंग करें तो ये अल्फा होगा और ये हमारा बीटा होगा और आप देख रहे हैं कि आपका बन गया है थर्ड टाइप का बीटा कीटो एस्टर। बच्चों आपने देखा था कि जो हमारी crossed Claisen condensation होती है उसमें चार तरह के बीटा कीटो एस्टर बने थे, तो हमने यहाँ पे ए टाइप के अपने एल्कोक्साइड एनायन से देखा कि कैसे वो थर्ड टाइप के बीटा कीटो एस्टर में कन्वर्ट हो जाता है। अभी हमारे तीन टाइप और बचे हैं। ये हमारा बी टाइप का एल्कोक्साइड एनायन है, यहां से ये वाला एल्कोक्सी एनायन कुछ ऐसे निकलेगा और यहाँ पे बॉन्ड डबल हो जाएगा, जिससे हमको हमारे वाला बीटा कीटो एस्टर मिल जाएगा। ये हमारा फर्स्ट टाइप का था जो आपने स्टार्टिंग में देखा था। ये हमारा थर्ड टाइप का सी टाइप का एल्कोक्साइड एनायन है जो स्टेप टू में बना था। यहाँ से एल्कोक्सी बाहर निकल जाएगा, ये बॉन्ड डबल हो जाएगा। ये हमारा फोर्थ टाइप का बीटा कीटो एस्टर बन चुका है। क्लियर है आपको। ये हमारा डी टाइप का एल्कोक्साइड एनायन है, यहां से ये वाला एल्कोक्सी बाहर निकलेगा, ये बॉन्ड इधर आके डबल में कन्वर्ट हो जाएगा और ये बन जाएगा हमारे अगले टाइप का बीटा कीटो एस्टर। तो बच्चों क्लियर हुआ, ये सेकंड टाइप का, ये फोर्थ टाइप का और उससे पहले हमने देखा था थर्ड टाइप का और फर्स्ट टाइप का बीटा कीटो एस्टर। तो चारों बीटा कीटो एस्टर फॉर्मेशन क्यों होता है, कैसे होता है, ये हमने सीख लिया है। होपफुली ये आपको क्लियर हुआ होगा। तो बच्चों अब बचा है आपके लिए तोहफा, जिसमें हम आपके लिए लेके आते हैं प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स। तो आप उनको कीजिए, बताइए प्रोडक्ट क्या बनेगा। और ये तो crossed Claisen condensation का डायरेक्ट एग्जाम्पल है और ये उसका बनाया हुआ एक एप्लीकेशन है। क्लियर? यहाँ पे, यहाँ पे आपको बताना है कि प्रोडक्ट क्या बनेगा। मैकेनिज्म को अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो डेफिनेटली आप यहां तक पहुंच जाएंगे कि प्रोडक्ट क्या होगा। आंसर के लिए आपको नेक्स्ट वीडियो तक वेट करना पड़ेगा। Thanks for watching.